हेलो स्टूडेंट्स, हमारा जो Obg का टॉपिक हम पढ़ रहे थे एंटीपार्टम हेमरेज, उसमें मैंने आपको पहली वीडियो में Placenta प्रीविया के बारे में बता दिया था। अब आज की वीडियो में जो हम पढ़ेंगे वो है Abruptio Placenta. जो APH की कंडीशन होती है उसमें मैंने आपको दो कॉजेज बताई थी Placenta से related, placenta previa and abruptio placenta. Placenta previa में तो क्या हो रहा था कि जो Placenta है वो कहाँ इम्प्लांट हो रही थी, लोअर सेगमेंट में यूट्रस के। ओके, अब Abruptio Placenta क्या होता है? It is one form of antepartum haemorrhage where the bleeding occurs due to premature separation of normally situated placenta. Abruptio placenta की कंडीशन में क्या होता है कि जो Placenta होती है वो प्रीमेच्योरली टाइम से पहले ही सेपरेट हो जाती है। ओके, तो उस कंडीशन को क्या बोलते हैं, Abruptio Placenta. अब जो यहाँ पे टाइम से पहले सेपरेट हो रही है Placenta यूट्रस से या डेसिडुआ से, उस वजह से क्या होगा, यहाँ पे bleeding होगी, तो उस bleeding को क्या बोलेंगे, एंटीपार्टम हेमरेज। समझ गए। नेक्स्ट वन, अब बात करें इसके टाइप्स की कि कितने टाइप्स की हो सकती है bleeding या एब्रप्शन। तो फर्स्ट वन है यहाँ पे Revealed. Revealed क्या होता है? In this form bleeding occurs after separation and blood comes out of cervical canal to be visible externally. इसका मतलब क्या होता है Revealed टाइप का, कि यहाँ पे जो bleeding हो रही है, separation हुआ Placenta का, ओके, उसके बाद जो bleeding होगी वो विजिबल होगी, यानी बाहर की तरफ आएगी, वेजाइना से बाहर की तरफ bleeding होगी और विजिबल होगी, तो उसको क्या बोलेंगे, Revealed टाइप। नेक्स्ट वन है Concealed टाइप। अब Concealed टाइप क्या होता है? In this form after separation blood is collected in between the membranes and decidua but not come outside the cervix और not visible externally. इसमें क्या होता है Concealed टाइप में कि separation के बाद जो bleeding होती है वो कहाँ जमा होने लग जाती है, मेम्ब्रेन्स और डेसिडुआ के बीच में ही, और बाहर की तरफ नहीं आती है। समझ गए। जो दो टाइप है, Revealed टाइप में तो क्या होता है, bleeding जो होती है वो बाहर आती है और विजिबल होती है, बट Concealed टाइप में जो bleeding हो रही है वो अंदर ही जमा होने लग जाती है और ब्लड बाहर नहीं आता है, विजिबल नहीं होती है bleeding. ओके, सो ये दो टाइप हो गए। थर्ड टाइप है यहाँ पे Mixed टाइप। इसमें क्या होता है कि कुछ ब्लड तो अंदर ही रहेगा, ठीक है, Concealed टाइप रहेगा, और कुछ ब्लड बाहर आएगा, विजिबल होगा, Revealed टाइप रहेगा। तो इसमें मिक्स में क्या होगा, दोनों तरह की bleeding प्रेजेंट रहेगी, Concealed भी रहेगी और Revealed भी रहेगी। ओके, और ये वाली जो टाइप है ये कॉमन टाइप है, यानी इस तरह की केसेस ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो ये बात हो गई इसके टाइप्स की।
अब बात करें इसकी कॉजेज़ की कि क्या क्या कॉज हो सकती है एब्रप्शन की, तो फर्स्ट वन है मल्टी ग्रेविडा। जो मदर या जो फीमेल है वो दो या दो से ज़्यादा बार अगर प्रेग्नेंट हो चुकी है तो ऐसी कंडीशन में एब्रप्शन हो सकता है। नेक्स्ट वन है एडवांस एज। अगर कोई पर्सन या फीमेल एडवांस एज यानी ज़्यादा एज में अगर प्रेग्नेंट हो रही है लाइक तीस से पैंतीस साल के बाद, तो उनमें भी ये कंडीशन देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट वन है माल न्यूट्रिशन की कंडीशन में हो सकता है, कोई अगर मदर स्मोकिंग करती है तो उसमें हो सकता है। पुअर सोशल स्टेटस, अगर कोई का सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस अच्छा नहीं है, ठीक है, माल न्यूट्रि खाने पीने को अच्छा नहीं मिल पाता है, माल न्यूट्रिशन की कंडीशन है, तो उनमें एब्रप्शन हो सकता है। नेक्स्ट वन प्री एक्लेम्शिया, यानी प्री एक्लेम्शिया में क्या होता है, हाइपरटेंशन की कंडीशन रहती है, तो उस कंडीशन में भी separation हो सकता है। नेक्स्ट वन है ट्रोमा, इंजरी की वजह से भी हो सकता है। प्लेसेंटल एनोमेली, यानी Placenta की स्ट्रक्चर में किसी तरह का डिफेक्ट है तो उस वजह से भी हो सकता है। नेक्स्ट वन है folic acid deficiency. Folic acid क्या काम आता है, जो ऑर्गन्स है उनके डेवलपमेंट में काम आता है, Placenta के डेवलपमेंट में काम आता है। तो अगर फोलिक एसिड की डेफिशिएंसी है तो Placenta का अर्ली separation हो सकता है। नेक्स्ट वन है कोकेन एब्यूज़, अगर कोई कोकेन ड्रग एब्यूज़ करती हैं तो उनमें भी ये कंडीशन हो सकती है। तो ये बात होगा इसकी कॉजेज़ की। नेक्स्ट वन है इसके बाद इसके क्लिनिकल फीचर्स। तो इसके क्लिनिकल फीचर्स जो होते हैं ना वो डिपेंड करते हैं कि कितनी डिग्री का एब्रप्शन प्रेजेंट है। कहने का मतलब ये है कि कितने अमाउंट में एब्रप्शन हो रहा है, separation हो रहा है, उस पर डिपेंड करते हैं इसके क्लिनिकल फीचर्स। ओके, सो अब बात करें इसकी डिग्री की या ग्रेड्स की, तो फर्स्ट वन है ग्रेड जीरो। अब जो ग्रेड जीरो है इस पर बिल्कुल भी क्लिनिकल फीचर्स देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। इस तरह का जो एब्रप्शन प्रेजेंट रहेगा जीरो ग्रेड पे, इस पे कोई भी सिम्टम्स नहीं दिखेंगे। नेक्स्ट वन है ग्रेड वन। जो ग्रेड वन होती है फोर्टी परसेंट केसेस में यही प्रेजेंट होती है। अब इसमें क्या क्या सिम्टम देखने को मिलेंगे, वेजाइनल ब्लीडिंग स्लाइट, यानी बहुत कम वेजाइनल ब्लीडिंग प्रेजेंट रहेगी। जो सेकंड वन है यूट्रस टेंडरनेस, जो टेंडरनेस रहेगी यूट्रस में वो भी बहुत कम रहेगी या बिल्कुल भी नहीं रहेगी। नेक्स्ट वन है मैटरनल बीपी अनअफेक्टेड, यानी जो ब्लड प्रेशर रहेगा मदर का वो अनअफेक्टेड रहेगा, कोई चेंज नहीं होगा। Next one fetal heart sound भी गुड रहेगा, यानी फीटल हार्ट रेट भी नॉर्मल रहेगी। तो ग्रेड वन में ये सिम्टम रहेंगे, ओके, और इतने लेवल पे रहेंगे। नेक्स्ट वन है ग्रेड टू। तो ये जो 45% केसेज है उसमें ग्रेड टू प्रेजेंट रहती है। अब इसमें क्या सिम्टम रहेंगे, ब्लीडिंग माइल्ड टू मॉडरेट, यानी जो ब्लीडिंग रहेगी वो माइल्ड से मॉडरेट लेवल पे रहेगी। यूट्राइन टेंडरनेस जो रहेगी वो प्रेजेंट रहेगी। नेक्स्ट वन जो मैटरनल पल्स रेट है वो इंक्रीज रहेगी, यानी हार्ट रेट इंक्रीज रहेगी, बट बीपी जो रहेगा वो नॉर्मल रहेगा। ओके, नेक्स्ट वन जो शॉक की कंडीशन यहाँ पे एब्सेंट रहेगी, शॉक नहीं देखने को मिलेगा। नेक्स्ट वन फीटल डिस्ट्रेस और इवन डेथ अकर्स, बट यहाँ पे जो ग्रेड टू है इसमें फीटल डिस्ट्रेस की कंडीशन प्रेजेंट रह सकती है और अगर ट्रीटमेंट नहीं किया जाए तो फीटल डेथ भी हो सकती है। ओके, सो ये हो गए ग्रेड टू। और लास्ट वन है यहाँ पे ग्रेड थ्री, जो पंद्रह परसेंट केसेस होते हैं वो देखने को मिलते हैं ग्रेड थर्ड के। तो इसमें क्या सिम्टम देखने को मिलेंगे, ब्लीडिंग जो रहेगी वो मॉडरेट टू सीवियर रह सकती है, यानी सीवियर ब्लीडिंग यहाँ पे हो सकती है। नेक्स्ट वन है यूट्राइन टेंडरनेस प्रेजेंट रहेगी और ज़्यादा मात्रा में या ज़्यादा लेवल में प्रेजेंट रहेगी। नेक्स्ट वन यहाँ पे शॉक भी प्रेजेंट रहेगा, क्योंकि ब्लीडिंग हैवी हो रही है तो अगर ब्लीडिंग हैवी रहेगी तो शॉक भी रहेगा, हो जाएगी। ठीक है, तो ये बात हो गई इसकी क्लिनिकल फीचर्स की। अब बात करते हैं इसके डायग्नोसिस की। तो यहाँ पे जो है इसका परमानेंट और सेफेस्ट जो डायग्नोसिस है वो है अल्ट्रासोनोग्राफी। नेक्स्ट वन है एमआरआई भी यहाँ कर सकते हैं और वेजाइनल एग्जामिनेशन भी यहाँ पे करेंगे। अब यहाँ पे बात करते हैं इसके मैनेजमेंट की। तो the management depends on the degree of abruption, bleeding amount and condition of mother. अब जो Abruptio Placenta है इसका जो मैनेजमेंट है या जो ट्रीटमेंट है वो किस पे डिपेंड करेगा। First one degree of abruption, यानी कितने अमाउंट में एब्रप्शन हो रखा है। दूसरा कितनी ब्लीडिंग हो रही है, कम हो रही है, ज़्यादा हो रही है, उस पर डिपेंड करेगा। और तीसरा मदर और फीटस की कंडीशन कैसी है उस पर डिपेंड करेगा। ओके, अब बात करें इसमें, जैसे मैंने आपको Placenta प्रीविया में बताया था एक्सपेक्टेड मैनेजमेंट था और इमीडिएट मैनेजमेंट था, वैसे इसमें भी एक्सपेक्टेड मैनेजमेंट और इमीडिएट मैनेजमेंट है। तो सबसे पहले है एक्सपेक्टेड मैनेजमेंट। फर्स्ट पॉइंट है it should be done when bleeding is absent और स्लाइट। अब एक्सपेक्टेड मैनेजमेंट कब करेंगे, जब ब्लीडिंग या तो बिल्कुल भी प्रेजेंट ना हो या थोड़ी बहुत हो रही हो, उस टाइम एक्सपेक्टेड मैनेजमेंट करना है। अब इसका गोल क्या होता है, the goal is to prolong the pregnancy with the hope of improving fetal maturity and survival. अब जो यहाँ पे एक्सपेक्टेड मैनेजमेंट किया जा रहा है इसका गोल क्या है कि pregnancy को जितना हो सके टर्म तक पहुँचाना, उस टर्म तक पहुँचाना जब फीटस पूरी तरह से मैच्योर हो जाए। ओके, ये इसका गोल है।
नेक्स्ट वन है continuous fetal monitoring should be done to find out any abnormality. अब यहाँ पे हम एक्सपेक्टेड मैनेजमेंट तो कर रहे हैं, यानी pregnancy को प्रिजर्व कर रहे हैं, आगे बढ़ा रहे हैं, बट यहाँ पे फीटल मॉनिटरिंग भी करना ज़रूरी है। क्यों करना ज़रूरी है? ताकि फीटल डिस्ट्रेस या कॉम्प्लिकेशंस का पता लगाया जा सके। नेक्स्ट वन है expected management should be carried up to the state when fetus, या स्पेलिंग गलत हो गई, F E T U S, okay, fetus becomes mature and pregnancy reach to term level. जैसा मैंने आपको बताया एक्सपेक्टेड मैनेजमेंट को कब तक कंटिन्यू करना है, जब तक कि फीटस पूरी तरह से मैच्योर हो जाए और दूसरा pregnancy टर्म लेवल तक पहुंच जाए। तो ये हो गया एक्सपेक्टेड मैनेजमेंट के बारे में, कब करना है, जब bleeding कम हो, दूसरा pregnancy को कहाँ तक ले जाना है, टर्म लेवल तक ले जाना है, और जब तक फीटस पूरा मैच्योर नहीं हो जाता। बट यहाँ पे कंटिन्यूस मॉनिटरिंग करते रहना है ताकि किसी कॉम्प्लिकेशन का पता लगाया जा सके। ओके, तो ये हो गया एक्सपेक्टेड मैनेजमेंट। अब है डेफिनेटिव मैनेजमेंट या इमीडिएट मैनेजमेंट। अब ये कब करते हैं? It should be done when bleeding quite heavy and fetal distress chances may occurs. Immediate management कब करने को मिलेगा? जब अगर bleeding ज़्यादा हो रही है, हेवी अमाउंट में हो रही है, दूसरा फीटल डिस्ट्रेस के चांस हो सकते हैं। ओके, तो उस टाइम इमीडिएट मैनेजमेंट करना है। नेक्स्ट पॉइंट है if patient in labour and abruption is limited. अगर पेशेंट लेबर में है और एब्रप्शन भी लिमिटेड है, लिमिट कंडीशन में ही एब्रप्शन हुआ है Placenta का, तो क्या करना है, ऑक्सीटोसिन यहाँ पे प्रोवाइड करना है। क्यों करना है? ताकि नॉर्मल डिलीवरी कराई जा सके। ठीक है, अगर पर्सन जो है, मदर जो है वो लेबर में है, दूसरा एब्रप्शन भी ज़्यादा नहीं है, bleeding ज़्यादा नहीं हो रही है, तो ऑक्सीटोसिन यहाँ पे देना है, कॉन्ट्रेक्शन स्टार्ट कराने हैं और नॉर्मल डिलीवरी करवानी है। ओके, नेक्स्ट वन है if patient is not in labour and bleeding is continuous. अगर पेशेंट अब लेबर में नहीं है बट bleeding ज़्यादा हो रही है, एब्रप्शन ज़्यादा हो रखा है, तो क्या करना है, एमनियोटोमी करनी है। एमनियोटोमी मतलब जो मेम्ब्रेन है उसको रप्चर करना है, ताकि रप्चर करेंगे तो pregnancy स्टार्ट होगी, लेब सॉरी लेबर स्टार्ट हो सके। ओके, तो अगर यहाँ पे पेशेंट लेबर में नहीं है पर bleeding ज़्यादा हो रही है तो एमनियोटोमी करनी है। ओके, ताकि डिलीवरी को स्टार्ट किया जा सके। तो ये दो कंडीशंस हो गई यहाँ पे इमीडिएट मैनेजमेंट की। अगर पेशेंट लेबर में है और bleeding कम हो रही है तो ऑक्सीटोसिन देना है ताकि नॉर्मल डिलीवरी करी जा सके। अब अगर पेशेंट लेबर में नहीं है पर ब्लीडिंग ज़्यादा हो रही है तो क्या करना है, ल-, मतलब एमनियोटॉमी करनी है और डिलीवरी स्टार्ट करानी है। ओके, और लास्ट पॉइंट है इसमें vaginal delivery perform if bleeding is less and fetal distress absent. अब यहाँ पे भी दो चॉइसेस रहेगी, वेजाइनल डिलीवरी की और सिजेरियन सेक्शन की। वेजाइनल डिलीवरी कब करवानी है, जब ब्लीडिंग कम प्रेजेंट हो, कम मात्रा में हो रही हो और फीटल डिस्ट्रेस भी प्रेजेंट नहीं हो, एब्सेंट हो, ठीक है। तो अगर ऐसे चांसेस है, ऐसी कंडीशंस प्रेजेंट है, फीटल डिस्ट्रेस भी नहीं है, ब्लीडिंग भी कम हो रही है, तो वेजाइनल डिलीवरी की तरफ जाना है। बट सिजेरियन डिलीवरी कब कराएंगे, जब ब्लीडिंग हैवी हो, दूसरा फीटल डिस्ट्रेस भी प्रेजेंट हो, तो उस टाइम कब जाएंगे, लेबर डिलीवरी की तरफ। ओके, सो ये बात हो गई यहाँ पे इमीडिएट मैनेजमेंट की। अब बात करते हैं लास्ट इसमें इसके कॉम्प्लिकेशंस की कि Abruptio Placenta की वजह से क्या-क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकती है। तो फर्स्ट वन है मैटरनल साइड में क्या होंगे, हेमरेज हो सकता है, शॉक हो सकता है, सेप्सिस हो सकता है, पोस्टपार्टम हेमरेज हो सकता है, ओलिगयूरिया और एन्यूरिया हो सकता है। फीटस में क्या प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, फीटल डेथ हो सकती है, फीटल डिस्ट्रेस हो सकता है, कंजेनिटल एनोमेलीज हो सकती है बच्चे में, और लो बर्थ वेट भी रह सकता है। ओके, सो ये बात हो गई इसकी कॉम्प्लिकेशंस की और ये टॉपिक भी कंप्लीट हो गया। तो APH मैंने आपको कंप्लीट करा दिया। अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ लीजिए। Thank you.